जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। भगवती पीताम्बरा की साधना करने का कौन सा समय सबसे उपयुक्त होता है? दिन रात 24 घंटे को मिला करके वह कौन सा समय होता है जिस समय अगर हम भगवती के मंत्र जप को करें तो सबसे तीव्र प्रभाव देगा? यह प्रश्न हम सभी के मस्तिष्क में आता है, क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि समय ऐसा हो कि जब हम एक बार करें प्रभाव सौ गुना अधिक मिले। इस विषय को आज विस्तार से जानेंगे। उससे पहले मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि चैनल पर अगर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, आपके कोई प्रश्न हो तो कमेंट करें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक और सिद्ध सावरी विद्या नामक दूसरे यूट्यूब चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कृपया आप सभी वहां भी जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। महाविद्या की साधना करने के लिए आप सभी इस बात को सबसे पहले जान लें कि तंत्र शास्त्र को लेकर के आप चलेंगे तो दो विषय मिलते हैं और दोनों एक दूसरे के साथ कहीं ना कहीं एक दूसरे के विरोधाभास में आपको मिलेंगे। पहला विषय यह रहेगा कि हर महाविद्या से संबंधित अलग-अलग तिथि, योग, नक्षत्र इत्यादि का वर्णन, और दूसरा एक रहता है जिसमें यह कहा गया है कि महाविद्या की साधना को करने के लिए किसी भी देश, काल, परिस्थिति को देखने की आवश्यकता ही नहीं है, आप पंचक इत्यादि का विचार किए बिना भी साधना को कर सकते हैं। शास्त्र विषय के नियम को अगर लेकर के चलते हैं तो आप और हम किस विषय को मान करके लेकर के चलते हैं यह चीज अलग हो जाता है। अब यह बात आता है कि हम जो साधना कर रहे हैं, भगवती पीताम्बरा से संबंधित जिस भी साधना को कर रहे हैं उसके पीछे का उद्देश्य क्या है। साधना का प्रभाव उद्देश्य के उद्देश्य जो सन्निहित है उसके अनुसार ही प्राप्त होगा। जैसे कि मान लीजिए कि आपने संकल्प लिया है कि शत्रु के द्वारा जो अभिचार किया गया है उसको नष्ट करने के हेतु जो है हम भगवती पीताम्बरा के इस स्रोत का पाठ कर रहे हैं। देखिए मंत्र एक ही रहेगा लेकिन अलग-अलग समय में जप करने का उद्देश्य के अनुसार सबका समय अलग हो जाएगा और उसी समय के अनुसार उसका प्रभाव भी अलग हो जाएगा। इसी विषय को आज मैं स्पष्ट कर रहा हूं आप सभी के समक्ष। उदाहरण के लिए सर्वप्रथम कि अभिचार नाश हेतु अगर आपको करना है, शत्रु के द्वारा परकृत्या प्रयोग किया गया है और आप उसके नाश करने के हेतु, उसको नष्ट करने के हेतु भगवती पीताम्बरा का रुद्र यामल युक्त भगवती के स्तोत्र शतनाम का संकल्प लेकर के पाठ कर रहे हैं तो वो आप निशितकालीन कीजिए, रात के समय कीजिए, नौ बजे के बाद कीजिए। अगर अभिचार जो है मारण से संबंधित है, किसी के शरीर के ऊपर घात काफी अधिक प्रभाव दे चुका है, तो ऐसे समय में आपको रात के ग्यारह बजे से करना चाहिए। रात ग्यारह बजे से लेकर के दो ढाई बजे के बीच में आप इस समय में जो भी पाठ करेंगे, संकल्प लेकर के करना है कि परतंत्र प्रयोग नाश हेतु, परकृत्या प्रयोग नाश हेतु, शत्रु कृत सर्व विचार कर्म इत्यादि विनाश हेतु अर्धरात्रि यथाशक्ति या फिर अर्धरात्रि अष्टोत्तर शतनाम वारम रुद्रयामल युक्त रुद्रयामल तंत्र युक्त भगवती पीताम्बरा बगला अष्टोत्तर शतनामावली जप अहम करिष्ये है। इस प्रकार से संकल्प लेने के पश्चात जो है आप फिर जप को करेंगे और जब भगवती को समर्पण करेंगे, जो विधि विधान है उस अनुसार। ठीक उसी प्रकार से आपके व्यवसाय में कोई परेशानी है, लोग ग्राहक नहीं आ रहे हैं, आकर्षण का भाव, तो यहाँ पर भी हम भगवती के रुद्रयामल का इस 108 जो स्रोत है, 108 नाम का जो स्रोत है, अष्टोत्तर शतनाम का जो स्रोत है, इसी का प्रयोग करना है यहाँ पर भी। उसके लिए भी हम, हम जो आकर्षण का जो प्रयोग करेंगे वो जो करना है हमको शाम के समय में करना है, गोधूली बेला में करना है आकर्षण के हेतु। गोधूली का जो बेला होता है उस समय में हम बैठ करके इस संकल्प को लेकर के, और यह संकल्प सिर्फ पाठ से ही पूर्ण नहीं होगा, यहाँ पर हमको कुछ क्रियात्मक कार्य भी करने होंगे, जैसे कि आकर्षण के हेतु जो है हरिद्रा जल को भी मंत्रित करना है, नारियल का जो गड़ी होता है उसको भी मंत्रित करके काला हल्दी या फिर जो कच्चा हल्दी होता है उससे उसको वेष्टित करके, यानी कि सब ओर से लगा के, वो अलग अलग विधान होता है, कभी फिर बता देंगे स्पष्ट रूप से कैसे क्या करना होता है, उसको अभिमंत्रित करना है शाम के समय में और उसे अपने दुकान में अलग अलग जगह में लगाना है, जिससे कि ग्राहक जो है आकर्षित हो। जो ग्राहक आते हैं उनको चाय पानी पिलाना चाहिए भगवती पीताम्बरा का नाम लेते हुए, ठीक है। इस प्रकार से आकर्षण बढ़ता है, कोई गलत प्रयोग नहीं करना है इसमें आकर्षण के हेतु। अब जो है जैसे मान लीजिए कि हमें जो है शत्रु हैं, शत्रु के अभिचार कर्म बार बार करने हैं, या बहुत बार ऐसा होता है कि शत्रु जो है भौतिक रूप से परेशान करते हैं, लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, बहुत दिक्कत कर रहे हैं, तो ऐसे में हम चाहते हैं प्रायोगिक प्रायोगिक विधान चाहते हैं। हम यह नहीं चाहते हैं कि भाई भगवती कुछ करे, हम चाहते हैं कि हम स्वयं ही ऐसा संकल्प लेकर के पाठ करें कि जो मेरा लक्ष्य है वही पूर्ण हो, कि इनके घर में झगड़ा हो जाए, यानी विद्वेषण का प्रयोग करवाना। तो विद्वेषण का प्रयोग का जो क्रिया होता है, क्रियाएं तो मैं यहाँ वर्णन नहीं करूंगा, लेकिन जो चीजें होती हैं विद्वेषण कराने के लिए, दोपहर का समय सर्वश्रेष्ठ होता है। आप दोपहर के समय में कीजिए, ठीक है। विद्वेषण का प्रयोग उस समय आप करते हैं, स्रोत एक ही है, संकल्प बदल गया, समय बदल गया। भगवती की कृपा प्राप्ति चाहिए, मेरा सभी कार्य सिद्ध हो, जो करना हो वो भगवती करें, हम उनकी शरणागति हैं। तब कब करें भैया, 24 घंटा आपका है, जब इच्छा हो आप तब कर लीजिए, जगदम्बा हर क्षण उपस्थित है, वहां फिर आपको नहीं देखना है, क्योंकि आप जो है उनको समर्पित हैं। फिर भी सुबह के समय में नहा धो करके भोर में 4-5 बजे के समय में जो है उस समय आप करेंगे तो वह सर्वश्रेष्ठ होगा। तंत्र संबंधी ज्ञान की प्राप्ति हेतु, तंत्र संबंधी विभिन्न प्रकार के विद्याओं की प्राप्ति हेतु अगर आपको करनी है, या भगवती पीताम्बरा के ब्रह्मास्त्र विद्या संबंधित ज्ञान को प्राप्त करने के लिए अपने आप को योग्य बनाना है, उस हेतु भी अगर करना है तो महानिशित काल यानी कि 12 बजे अर्धरात्रि का जो समय होता है वह सर्वश्रेष्ठ होता है, उस समय में आप जप करेंगे। स्रोत्र एक ही, मैं यहाँ पर एक ही उदाहरण दिया हूँ कि स्रोत्र एक ही रहेगा, संकल्प और समय बदल दीजिए। तो इस प्रकार से जो है आप भगवती पीताम्बरा के स्रोत्र मंत्र जप का अलग-अलग समय में प्रयोग करेंगे तो उसका प्रभाव समय के अनुसार और संकल्प के अनुसार अत्यंत तीव्र होगा और अत्यंत शीघ्र होगा। आशा करते हैं कि इस विषय से आपको काफी अधिक लाभ प्राप्त होगा और आप अपने उद्देश्यों को शीघ्र अतिशीघ्र प्राप्त कर सकेंगे। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।